दोस्तों जेकर तुसी गूगल ते ए लिखके सर्च करोगे के ब्रेवेस्ट कॉम्यूनिटी इन दा वर्ल्ड ता एदा ज्वाब तुहानू पहले नंबर उते ही लिख्या मिलेगा एदा ज्वाब कुछ इस तरह है The six are the bravest courageous of all without any doubt not only in India but in the whole world This is the right answer I am giving you एदा मतलब के बिना किसे शक दे ना के सिर्फ पार्त देश देवेच बलके पूरी दुनिया पूरे विशव देवेच सेख कॉम सेख सब तों बहादर ते सब तों हिम्मत वाले ने ए सही जवाब है जो मैं तोहानू दे रहा आसी अक्सर ही अपनी बहादरी नू दरसौन दी दसंदी कोशिश कर दे हा पर गालत तदों बांदी है जेकर कोई दूजा साधी बहादरी दी साधे बरे गाल करे पाकिस्तान दा मेजर जनरल एम खान उने एक किताब लिखी सी जीदा नाम या क्राइसस ओफ लीडर्शिप ओदे वेच उने पार्त ते पाकिस्तान दा जो दो युद होया सी जड़े सेख सिगे ओ जदो साधे दा लड़ रह सी एस लड़ाई दे वेच असी उनना दे सामने कोजवी करन्तों बेवास सी सेख बहुत ही बहादर ने ते ओ शहादत देन दी उनना दे वेच बहुत लाल सा है ओ एने जोर दे नाल लड़दे ने के ओ आपड़े नालों कई गुणा ज्यादा फौज नू हरोंडे समरा थाने ओना देवेच ओना दा होंसला किते ज्यादा सी इस तो गे जनरल लिखदा है के हाई मुठी पारिसिंगा ने साड़ी महान जेतनों वड़ी सारी हार दे वेच तबदील कार देता ते साड़ा होंसला साड़े विश्वास नों चकना चूर कार देता इस तो गे ए जनरल जड़ाया ओन लिखदा है के एथे उनने कोजकू जड़े महान सिख नाइक ने उनना बारे ते कोजकू लड़ाईया जो सिखा देना लड़ाईया ने उनना दा जिकर कीता है वो ये लिखदा या के सिख नायक ते जड़ियां लड़ाईयां उना देना लड़ियां गयाने ओ अनगिर्ट ने पर फिर भी उना देविचो कोज कुदा उने जिकर कीता या सबतो पहला उने सारा गड़ी दी लड़ाई दे बारे दस्या जो के ब्रिटिश इंडियन आर्मी ते अफगानी ओर्क जई कबीलियां देविचकार 12 स्तंबर 1897 नू तिरा मोहेमतों पहला लड़ी कई सी ये लड़ाई उतर पचमी सरहदी सूबे जो के होने खैबर पक्तून खवा पाकिस्तान दे वेच है ओथे होई सी इस्तो बाद ब्रिटिश इंडियन टुकडी वेच छती मी सेख जो के होने सेख रेजिमेट दी चौथी बिटालियन ने ओदे 21 सेख शामल सी एक जड़ी चौँगी सी इसारे सेख ओदे वेच ताइनात सी ते इना दी अगवाई कार्या सी और इशर सिंग ओस अगवाई और इशर सिंग दी अगवाई दे वेच जिनेवी सेख और इना ने लड़के मरन वासते चौण कीती सी जिस वेच कुछ फौजी इतिहास कार इतिहास दे सब तों वड़े ते अखीर ले मने जान देने इस जनरल खान ने ता होन दी जड़ी गाल लिया होन दे इतिहास दी गाल कीती सिखान दी सिखान दे लडाईयां दी ते उन्हें दे होंस ले दी पर जेकर पिशले से किते हास दी गाल करिये तां चमकौर सहिब दी जंग बारे कौन नहीं जानदा किथे चाली सिंग ते किथे 10 लाख जड़ी मुगल फॉज सी ओ गुर्गोबिन सिंग जी दा था पड़ा ही सी जो के 10 लाख फॉज दे नाल कले कले सिंग नू लड़ा गया इस तो बाद जून 1984 महीने दे वेच दरबार साहिब उते जो हमला होया सी बरतानिया रूस ते इसराइल दी मदद वाली पार्टी फॉज ने टाइसो दे क्रीब सिंग जो दरबार साहिब दे अंदर सी उना नू खतम करनवास ते दरबार साहिब उते चड़ाई कर देती सी सेख जर्नेलां दी गल करिये ता सरदार हरी सिंग नलुआ, महाराजा रंजीत सिंग, बाबा बंदा सिंग, बहादर बाबा दीप सिंग जी, अकाली फूला सिंग जी ते एना तो इलावा जनरल सुबेग सिंग जी ने बंगला देश नू अजाद करवाया ते फिर जूंच रासी देवेचे सिखान कमांड भी देते सी, एना तो इलावा सरदार अर्जन सिंग अलक जो के इंडियन एर फोर्स देवेचे एक फील्ड मार्शल ते पदम वेबुशन सनमानित सी, एजड़ा अर्जन सिंग अलक सी, पार्ती हवाई सैना दा इकलोता अधिकारी जिनने ज सीख इतिहास या फिर सिखान दी बहादरी जड़ी है ओ धी खोद तरजमानिं करके खोद नू बहादर नहीं दास रहे जड़ी साड़े बारे जन सीख कौम बारे दुनिया कौन ने दुनिया नूता पता है के सेख कौन हुँदेने पर सादे आज जड़े लोगया उना नूं इस बारे नहीं पता उछ बरे पता नहीं ला सके यह तरासदी है साड़ी जड़ी आजकाल दी पीडी है जड़े बच्चे या असी उन्हा नो अपड़े पहास्तों जानू नहीं करवा सके ओ जड़े फिल्मी एक्टर ने, फिल्मी स्टार्ज ने, कार्टून वाले या ज़ा नकली सूपर हीरो ने, ओना नो अपने आइडल मांदे ने, अपने आदर्श मांदे ने, ते जिना ने 18 सेर दा खंडा खड़का के बिना सीज तुम, दरबार सहिब्दी राखी किती सी, ओस सूरे शेर, ओस जड़ा एक बहादर नाई किया, सिख नाई किया, असली हीरो या, ओधिया जदो जनन दिहाड़ा हुंदा है, ज़ा कोच भी हुंदा है, ओधियां सिर्फ फोटो मां शेर कारके, फोटो दे थले, कोमेंट वहे ग्रू लेके ही, असी सार दिन्या, काश के ओंसलाय ओपाई बचितर सिंग वर्गा हुंदा, ओना वर्गा विश्वास हुंदा, ता फिर सामने मस्त शिराब्ली हाथी ही क्योना आजांदा, कोई परवा ने सी